ख्वाब टूटे हैं मगर हौसला जिंदा है, ख्वाब टूटे हैं मगर हौसला जिंदा है, हम तो वो हैं जिससे देखकर मुश्किलें भी शर्मिंदा है। स्वागत है CREST FORUM में, मैं चंद्र प्रकाश। आज एक PUNJAB POWER में जो भर्तियां आई हैं 2500 ASSISTANT LINEMAN की, तो PUNJAB POWER के बच्चों के लिए या पंजाब के बच्चों के लिए जो PUNJAB POWER की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत बड़ी ग्रेट न्यूज़ है। बस एक ही प्रॉब्लम है इस पूरी न्यूज़ में कि एक साल की ट्रेनिंग करी हुई होनी चाहिए, एनएसी का सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो अगर ये वीडियो आपके लिए है, नेशनल अप्रेंटिस सर्टिफिकेट अगर आपके पास है, आपने पहले ट्रेनिंग कर रखी है, तो ये वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाला है। सारी जानकारी मिलेगी, क्या सिलेबस रहेगा वो भी बताऊंगा। अगर जिन बच्चों ने अप्रेंटिस नहीं भी की है वो ये बात जान लो कि अप्रेंटिस हर साल आती है, आपको भी पता है। अप्रेंटिस के लिए पहले से तैयार रखो, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, ब-, फॉर्म इतने ज़्यादा नहीं भरे जाते हैं जितने, क्योंकि अप्रेंटिस वाले बच्चे कम होते हैं। तो आपको जो मेहनत ज़्यादा करनी है वो कहीं ना कहीं अप्रेंटिस में करनी है। आप अगर अप्रेंटिस है तो आप ये समझ लीजिए इन वैकेंसीज में होना आपका बहुत आसानी से लगभग हो जाता है, बहुत ज़्यादा कंपटीशन नहीं होता। पर हाँ, अप्रेंटिस के लिए कंपटीशन है, तो अगर आप आगे के लिए तैयार हो रहे हैं खुद, तो आप भी ये वीडियो सुन सकते हैं, समझ सकते हैं, क्योंकि आगे आने वाली वैकेंसीज जब भी आएंगी कि एटलीस्ट आप अप्रेंटिस को क्लियर करने के लिए तो समझिए कि कैसे करना है क्लियर। चलिए शुरू करते हैं। 26 दिसंबर 15 जनवरी ये शुरुआत और लास्ट डेट है। तो 26 जो ये दिसंबर आ रही है इसमें आपका कार्यक्रम शुरू हो जाएगा फॉर्म भरने का, ठीक है। ASSISTANT LINEMAN पोस्ट है। अब इसमें क्वालिफिकेशन वगैरह क्या है सबके लिए, डिग्री, डिप्लोमा, आईटीआई सबके लिए। अब क्या क्या क्वालिफिकेशन है बताता हूँ। सबसे पहले तो ये समझिए 2500 पोस्ट हैं, और मजे की बात यह है कि देखिए इसमें अगर आप वुमेन्स हैं, आपके घर में आपकी सिस्टर है या आप कोई फ्रेंड है, तो उनको बहुत अच्छा मौका है। आप देखिए यहाँ पर वुमेन्स की वजह, वुमेन्स की अलग सीटें हैं, तो आप खुद समझिए जैसे कि जनरल में 849 सीट्स हैं, तो 240 वुमेन्स चाहिए ही चाहिए हर हाल में। तो आप ये देखिए कि ये एक बहुत अच्छा मौका है। अगर आप एससी में हैं तो देखिए आप, अ, एससी की 100 वुमेन चाहिए ही चाहिए, ओबीसी हैं तो 75 वुमेन चाहिए ही चाहिए। तो बहुत अच्छा मौका है गर्ल्स के लिए भी। अगर आपके कोई जानने में है तो ज़रूर बताइए। 2500 पोस्ट है। आगे बात हम लोग करते हैं। देखिए डिग्री डिप्लोमा सब अलाउड है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में अगर आपने कर रखा है, पर एक ही चीज है ओनली यहाँ पर जो लगा दिया है एनएसी सर्टिफिकेट आपका होना चाहिए लाइनमैन ट्रेड में, मतलब एक साल के अप्रेंटिस जो करवाती है PUNJAB POWER, उसको सीरियसली लेना चाहिए। बहुत सारे लोग सीरियसली नहीं लेते कि अप्रेंटिस है, पर बेटा पंजाब में ऐसा रूल है, तो ये आपको शुरुआत से समझ के चलना पड़ेगा। आप अगर दसवीं प्लस एनएसी है, आप टेंथ प्लस एनएसी भी है ना, तो भी सोचो आप इस वैकेंसी को भर सकते हो, या आईटीआई या फिर आईटीआई प्लस एनएसी हो या बीटेक प्लस एनएसी हो, मेन चीज है डिग्री डिप्लोमा प्लस एनएसी हो, तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। नॉलेज ऑफ पंजाबी, पंजाबी की नॉलेज जरूर होनी चाहिए, है ना। टेंथ वगैरह में पास जैसे होते हैं ना, आप अपने पंजाबी स्टेट से अगर पास हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, या फिर भाषा विभाग का सर्टिफिकेट चाहिए होता है। 18 ईयर मिनिमम एज लिमिट है, 37 मैक्सिमम है। हाँ, 37 के बाद में आप एज रिलैक्सेशन ले सकते हैं, जो भी गवर्नमेंट आपको देती है एज रिलैक्सेशन। अब जैसे बात करें एससी और बैकवर्ड क्लासेस 5 साल का होता है एज रिलैक्सेशन, ठीक है। तो अगर आप एससी या फिर ओबीसी से हैं तो 5 साल का यहाँ पर रिलैक्सेशन दिया है। हैंडीकैप्ड है फिजिकली तो 10 साल का रिलैक्सेशन दिया हुआ है। आप देखिए यहाँ पर ये इन्होंने बताया है कि 944 की कहीं ना कहीं ये फॉर्म भरा जाएगा, 944 रुपीस का, और 590 का भरा जाएगा अगर आप एससी हैं या फिर डिसेबल हैं, ठीक है, उनके लिए भरा जाएगा। और जितने भी जनरल हैं, जनरल वालों के लिए या ओबीसी वालों के लिए 944 का ये फॉर्म है। यहाँ पर ये जरूर समझिए आप, दो पार्ट में पेपर होगा, उसी दिन होगा, एक ही पेपर होगा, कोई अलग-अलग पेपर नहीं हो रहे हैं। पर पहला पार्ट क्वालिफाई करना जरूरी है। आप चाहें दूसरे पार्ट में टॉप भी मार दें बेटा, अगर पहला क्वालिफाई नहीं है तो आप रह जाएंगे। पहला पार्ट है 50 क्वेश्चन का, जिसमें अगर आप रिजर्व्ड कैटेगरी के हैं तो, तो आपको 20% लाने ही लाने हैं, क्वालिफाई है, नंबर जुड़ेंगे नहीं इसके। और मैक्सिमम 25% जनरल वाले कैंडिडेट को इसमें लाने ही लाने हैं पंजाबी लैंग्वेज में। तो जो पंजाब के बच्चे हैं वो बहुत आराम से क्लियर कर देंगे, कोई टफ नहीं होता। अब बात करते हैं 50 क्वेश्चन टेक्निकल के, 20 क्वेश्चन पंजाबी के, 10 क्वेश्चन जनरल नॉलेज के, जिसमें थोड़ा सा करंट अफेयर भी देखा गया है, रीजनिंग के 10 क्वेश्चन और एप्टीट्यूड के 10 क्वेश्चन। अगर आप देखें यहाँ पर साफ बोला ही गया है कि 25 मार्क्स लाने ही लाने हैं अगर आप जनरल के हैं, है ना, वरना आप फेल माने जाएंगे। सिंपल सी कहानी, आप फेल माने जाएंगे, ठीक है। 2 घंटे का बेटा ये पेपर होता है, ये 2 घंटे का पेपर होता है। और ये बेटा आप लोगों का सिलेबस है, यहाँ पर ये आप लोगों का सिलेबस आता है, basic electronics, analogue electronics, digital material, utilization, electrical measurement, power system, electrical machine, basic electrical. तो ये आप लोगों का सिलेबस यहाँ पर PUNJAB POWER के लिए आता है। याद रखिए बच्चे, ये सारा कुछ रिकॉर्डेड कोर्स आप लोगों का प्रिपेयर्ड हो चुका है पंजाब वाले स्टूडेंट्स के लिए। हिंदी इंग्लिश नोट्स मिलेंगे, टेलीग्राम का लिंक कमेंट बॉक्स में है, याद रखिए कोई भी समस्या होगी आप वहां से पूछ लेंगे। 699 का मात्र एक कोर्स है, 4000 क्वेश्चन की बुक मिलेगी, कंप्लीट वीडियो लेक्चर्स हैं, प्रीवियस ईयर पेपर के सोल्यूशंस हैं, न्यूमेरिकल्स या एमसीक्यू चैप्टर वाइज वो आपको मिलेंगे। और आप गिवन नंबर्स पर कोई भी समस्या हो तो बात कर सकते हैं। मुलाकात करते हैं ऐसे ही किसी इंफॉर्मेटिव वीडियो में। टेलीग्राम का लिंक कमेंट बॉक्स में है। Thank you.